ये तीन रंग हैं लाल, हरा और निला और ये इनी तीनों रंगों की LED lights हमने इन तीनों को mix किया, एक जगह result मिला almost black और एक जगह result मिला almost white lights के case में हमने सारे primary colors की light एक साथ mix कर दी इसलिए हमें white light मिली, इसे हम additive color mixing भी कहते हैं हमारे computer screen और mobile screen में भी इसी तरीके से colors मिलते हैं आप चाहें तो अपने camera से zoom करके इन तीनों रंगों के pixels देख भी सकते हैं रंगों की mixing को subtractive color mixing कहते हैं इसे ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि जो भी रंग हमें दिखता है वो white light में से बहुत सारी wavelengths को subtract कर देता है और जो wavelengths पचती हैं वही रंग हमें दिखता है जब हम लाल रंग का ink या pigment दिखते हैं वो white light में से सारी wavelengths absorb कर लेता है सिवाए red color की wavelength के अगर हम एक ideal लाल और ideal हरे को mix करें तो भी हमें black मिलेगा क्योंकि हरे से हर एक wavelength absorb हो जाएगी सिवाए हरे के और लाल से हर एक wavelength absorb हो जाएगी सिवाए लाल के जिसमें हरा भी है